Namaskar doston, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल cooking plus tips में। तो आज मैं बना रही हूँ पंजाबी स्टाइल में कढ़ी। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये खाने में बहुत ही Tasty लगती है। इसे हम पकौड़ों के साथ बनाएंगे। एक बार आप इस तरह से पंजाबी कढ़ी की recipe को ज़रूर ट्राई करें, सच में बहुत ही Tasty बनती है। तो चलिए जल्दी से recipe स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने एक बड़े बाउल में एक कटोरी दही लिया है। दही खट्टी होनी चाहिए फ्रेंड्स, आप दही की जगह लस्सी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर लस्सी जब लें तो उसकी क्वांटिटी आप डबल कर दें। एक छोटी कटोरी बेसन मिलाएंगे। बेसन का इस्तेमाल भी आप बहुत ज़्यादा ना करें, वरना कढ़ी हमारी बहुत गाढ़ी बनेगी। आधा चम्मच अजवाइन डालेंगे। फ्रेंड्स, अजवाइन डालने से कढ़ी बहुत ही अच्छी लगेगी और अजवाइन हमारे पेट के लिए भी अच्छा होता है। साथ ही आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल देंगे। और अब एक कटोरी पानी डालकर दही बेसन को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। बाद में और पानी डालेंगे। तो पहले इसे बेसन और दही को अच्छी तरह से फेंट लें, कोई भी लम्स ना रहे। ध्यान रहे बेसन को हमें बहुत ही अच्छी तरह फेंटना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। अब इसमें तीन कटोरी पानी और डालेंगे और पानी डालकर दोबारा से इसे थोड़ा चला लें और इसे हम ढककर 10 मिनट के लिए रख देंगे। फ्रेंड्स, यहाँ लाइट भी चली गई है तो आराम से इसे हम फूलने देते हैं। यहाँ बर्तन गर्म होने के लिए रखी है। अब इसमें तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म हो जाने पर आधा चम्मच मेथी डालेंगे। मेथी को थोड़ा पक जाने दें वरना ये कड़वे लगेंगे। आधा चम्मच साबुत धनिया डालेंगे। इसे हथेलियों में लेकर क्रश कर लें, इससे बहुत ही अच्छी टेस्ट आएगी। अब इसमें एक प्याज डालेंगे, इसे थोड़ा मोटा-मोटा काट लें। प्याज डालकर एक मिनट के लिए इसे भून लें और इसमें हम खूब सारी कड़ी पत्ता डाल देंगे। फ्रेंड्स, कड़ी पत्ते का इस्तेमाल ज़रूर करें, इससे हमारी कढ़ी बहुत ही अच्छी बनेगी। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे, साथ ही चार से पाँच कटी हुई हरी मिर्च भी डालेंगे। पंजाबी कढ़ी थोड़ी तीखी ही बनती है, पर आप मिर्च का इस्तेमाल अपने टेस्ट के हिसाब से ही करें। और इसमें आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अब इन सबको हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे ताकि अदरक लहसुन का कच्चापन ख़त्म हो जाए।
और अब इसमें ये बेसन और दही का घोल भी डाल देंगे। तो सावधानी पूर्वक सभी घोल को डाल दें। बर्तन में थोड़ा पानी डालकर सभी मिश्रण को अच्छी तरह से निकाल लें और इसे हमें चलाते रहना है फ्रेंड्स, जब तक कि इसमें उबाल ना आ जाए। इस बात का ध्यान देना है फ्रेंड्स, वरना दही हमारी फट सकती है। तो इसे चलाते रहें जब तक कि उबाल ना आ जाए। गैस का फ्लेम मीडियम टू आप हाई ले जाएं। कढ़ी हमारी उबलने लग गई है फ्रेंड्स। इसे हमें आधे घंटे के लिए लो फ्लेम पर अच्छी तरह पकाना है। तो अब इसमें हम नमक डाल देंगे। ध्यान रहे फ्रेंड्स, कढ़ी हमारी अभी क्वांटिटी में कम होगी तो उसी हिसाब से नमक डालें। मैंने यहाँ एक बड़ा चम्मच नमक डाला है और थोड़ा सा और नमक डाला है। अब नमक डालकर इसे अच्छी तरह चला दें और लो फ्लेम पर इसे अब पकने दें। हमें इसे बिना ढके ही पकाना है, तो आधे घंटे के लिए इसे लो फ्लेम पर पकने देंगे ताकि कढ़ी हमारी अच्छी तरह से कट जाए। तब तक हम पकौड़े बना लेंगे। तो यहाँ एक बड़े बॉल में आधी कटोरी बेसन लिया है, दो प्याज लिए हैं, इसे पतले पतले स्लाइसेस में काट लें। दो से तीन कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, आधा चम्मच नमक भी डाल देंगे। साथ ही एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और थोड़ा पानी डालकर इसे हम घोल लेंगे और पानी डालकर इसे अच्छी तरह से मिला लें। हमें इसे थिक ही रखना है, तो पानी का इस्तेमाल उसी हिसाब से करें। पकौड़े बनाने के लिए हमारा मिक्सचर तैयार है। तो चलिए चलते हैं इसे तलने की ओर। यहाँ तेल गर्म होने के लिए रखा था। अब बेसन को थोड़ा लेकर इस तरह से तेल में डालते जाएं। पकौड़े छोटे-छोटे ही बनाएं। फ्रेंड्स, पंजाबी कढ़ी में प्याज के पकौड़े तो डलते ही हैं, इसलिए मैं पकौड़े भी बना रही हूँ। आप चाहें तो पकौड़े की जगह आलू भी डाल सकते हैं। आलू को आप कढ़ी में ही लंबे लंबे स्लाइसेस में काट कर डाल दें ताकि कढ़ी के साथ आलू भी पक जाए। एक साइड से पकौड़े सिक गए हैं तो इसे हम पलट लेंगे और गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। पकौड़े हमारे रेडी हैं तो अब इसे हम निकाल लेंगे और बचे हुए भी पकौड़े इसी तरह से तल लेंगे। सभी पकौड़े हमारे तल चुके हैं तो इसे हम निकाल लेंगे। चलते हैं कढ़ी की ओर। कढ़ी भी हमारी अच्छी तरह से पक चुकी है और ये क्वांटिटी में भी बहुत कम हो गई है। अब इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ मैं आपको। फ्रेंड्स, इस तरह से इसकी कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। पंजाबी कढ़ी गाढ़ी ही बनती है। अभी ये ठंडा होने के बाद और गाढ़ी होगी तो गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे हम सर्विंग बॉल में ट्रांसफ़र कर लेंगे।
और जब आप इसे सर्व करें, पकौड़े भी उसी टाइम डालें। तो अब ये पकौड़े इस कढ़ी में हम डाल देंगे। साथ ही थोड़ा कटा हुआ हरा धनिया पत्ता भी डाल देंगे। अब इस कढ़ी में एक तड़का लगा देंगे। तो यहाँ एक कलछल में थोड़ा तेल या फिर घी डाल दें। तेल के गर्म हो जाने पर एक पिंच हींग डालेंगे। एक चौथाई चम्मच जीरा डालेंगे। जीरे को थोड़ा पक जाने दें। अब गैस का फ्लेम बंद कर दें और दो सूखी लाल मिर्च डाल दें। साथ ही आधा छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और चम्मच से मिला लें। तड़का हमारा रेडी है तो इसे हम कढ़ी के ऊपर डाल देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करें। बहुत ही Tasty बनती है फ्रेंड्स। और अगर recipe पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you for watching.